इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten Gibraltar के दोस्तों आज के होने वाले फाइनल मैच के बारे में। दोस्तों आज का जो फाइनल मैच है वो दोस्तों ई टी आर और दोस्तों PIR के बीच खेला जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों यह फाइनल मैच रात के 12 बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस फाइनल मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूं और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो में आप दोस्तों ग्रैंड लीग का किस तरह से टीम बना सकते हो फाइनल मैच में, किस तरह से दोस्तों आप प्लेयर को रोटेट कर सकते हो, ये भी दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और यदि दोस्तों आपको वीडियो समझने में कोई भी प्रॉब्लम हो और यदि आप दोस्तों इस मैच से रिलेटेड एक्स्ट्रा कुछ भी जानना चाहते हो तो नीचे दोस्तों आप कॉमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक ना। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी दोस्तों मैं आपको फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ इस मैच से रिलेटेड, टॉस के बाद दोस्तों बाई चांस उस टीम में से कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों मैं आपको फाइनल कॉम्बिनेशन इस मैच से रिलेटेड फिर से अपडेट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। बात करते हैं दोस्तों हम लोग ETR और दोस्तों PIR के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको आर ग्रिम्स का ऑप्शन मिलेगा, जिन्हें दोस्तों 82% जनता ने इन्हें टीम में रखा है। लेकिन एक चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा, लास्ट दो मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग नहीं किया है और साथ ही साथ बैटिंग भी दोस्तों बहुत ही नीचे करने आए हैं। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट दे रहे थे। और यदि दोस्तों इस मैच में भी are Grimes wicket keeping section में आपको दिख जाए तो दोस्तों ध्यान रखना स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। और ये चीज़ दोस्तों मैं आपको फाइनल टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा जब दोस्तों लाइन आउट आएगा कि आर ग्रिम्स इस मैच में विकेट कीपिंग कर रहे हैं या दोस्तों बॉलिंग करेंगे। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एल बंस का ऑप्शन मिलेगा। एल बंस लास्ट दो मैच से खेल नहीं रहे, लेकिन क्योंकि दोस्तों ये फाइनल मैच है तो हाई चांस है कि एल बंस आपको खेलते हुए दिख जाए। और यदि दोस्तों एल बंस खेलते हैं तो ध्यान रखना इनसे बेटर दोस्तों अदर ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा विकेट कीपिंग सेक्शन में। नीचे आएगा जे बेस्ट, ये भी दोस्तों लास्ट दो मैच से नहीं खेल रहे हैं और खेलेंगे भी दोस्तों तो आपको ध्यान रखना बॉलिंग तो करेंगे नहीं, बस आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे और आपको दोस्तों विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकते हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम गैरेट का ऑप्शन मिलेगा। राइट now दोस्तों मैं एम गैरेट के साथ जा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों ये बंदा विकेट कीपिंग तो कर नहीं रहा है और दोस्तों सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं और विकेट भी ले रहे हैं, तो that's why दोस्तों मैं इनको अपने टीम में रख रहा हूँ। मे भी दोस्तों मैं फाइनल यदि एल बंस खेल जाए तो मैं एल बंस को रख लूँ टीम में। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों पी हैचमैन इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। आप दोस्तों स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो, ओपन बैटिंग भी करेंगे दोस्तों और आपको 20 से 30 रन स्कोर भी कर लेते हैं। नीचे आएगा एन जोशी, सभी मैच में दोस्तों आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। अभी तक टूर्नामेंट में चौदह मैच खेले जिसमें आपको नौ विकेट प्रोवाइड भी किए हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको डी रॉबिन्सन का ऑप्शन मिलेगा। मेनली दोस्तों आपको थर्ड राउंड बैटिंग करने आते हैं, बहुत दोस्तों ज़्यादा बैटिंग से उम्मीद नहीं रखिएगा, ट्राई करना हो सिर्फ और सिर्फ जीएल में कीजिएगा। स्मॉल लीग में दोस्तों आपके लिए जो अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं बैटिंग सेक्शन से वो दोस्तों रहेंगे जे रुक। इनका नाम दोस्तों बैटिंग सेक्शन में क्यों कर दिया गया है मुझे नहीं मालूम, पहले इनका नाम दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में था और बिल्कुल भी सही था, because ये बैटिंग तो करते ही नहीं है, आपको सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करके देंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान रखना है बैटिंग सेक्शन से, यदि आप दोस्तों ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो जहाँ पे तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी होता है तो दोस्तों आप क्या करोगे, पी हैचमैन, एन जोशी और जे हुरुक, ये तीन को दोस्तों आप पिक कर लोगे। यदि आप दोस्तों ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो जहाँ पे आप एक बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो तो दोस्तों आप यहाँ पे एन जोशी को खाली टीम में रख के आप दोस्तों अदर प्लेयर पे रिस्क भी ले सकते हो, ठीक ना। बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको जो स्टार्टिंग में पांच नाम दिख रहा होगा, K Nectar, L Bruce, A Reg, A Pai और ई पटेल, ये पांच प्लेयर दोस्तों आपके सभी कॉम्बिनेशन में इंपॉर्टेंट रहेंगे। और यदि दोस्तों आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो जहां पे दोस्तों आप पांच ऑलराउंडर के साथ जा सकते हो, बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा, मैं रिकमेंड करूंगा। और देखो ये पांचों क्यों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हम लोग दोस्तों बारी बारी से बात करते हैं। के नेक्टर ओपन बैटिंग करेंगे और दोस्तों आपको सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करेंगे और कमाल के दोस्तों फॉर्म में चल रहे हैं पूरे टूर्नामेंट में, और कैप्टन बीसी भी दोस्तों आप इन्हें कर सकते हो। नीचे आएगा एल ब्रूस, इस बंदे ने दोस्तों जो लास्ट छह मैच खेला है ना दोस्तों, इतना बेटर परफॉर्मेंस किए हैं, बॉलिंग हो या दोस्तों बैटिंग हो, कि आप इन्हें इग्नोर नहीं कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों ए रेज, बहुत ही बढ़िया दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, आपको बैटिंग से मे भी दोस्तों बहुत ज़्यादा स्कोर ना करे, लेकिन आपको सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करेंगे, एक ओवर पावर प्ले में और एक ओवर दोस्तों डेथ में, और हमेशा जानते हो दोस्तों बोल्ड ही करते हैं, और आपको भी मालूम है दोस्तों फैंटेसी में बोल्ड का एक्स्ट्रा पॉइंट मिलता है। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे आपको दोस्तों ए पाई का ऑप्शन मिलेगा। ए पाई दोस्तों आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, देखो ए पाई को मैं स्मॉल लीग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझता हूँ, क्योंकि ए पाई एक दोस्तों बहुत बढ़िया दोस्तों बैट्समैन है और किसी मैच में दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं और किसी मैच में थर्ड राउंड बैटिंग करने आते हैं। और साथ ही साथ ध्यान रखिएगा ए पाई ने दोस्तों इस टूर्नामेंट में बॉलिंग भी कराया है, ऐसा नहीं कि दोस्तों ये बॉलिंग किए ही नहीं है, और जब भी दोस्तों ये बॉलिंग करने आए इनको दोस्तों विकेट मिला है, इसलिए भी दोस्तों मैं स्मॉल लीग में रख रहा हूँ। यदि दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप करना चाहते हो तो आप हंड्रेड परसेंट भी कर सकते हो। और वहीं बात करें दोस्तों ई पटेल क्यों इंपॉर्टेंट है, देखो यार बंदे का मात्र 16% सिलेक्शन है, लेकिन क्या कमाल का परफॉर्मेंस रहा है, बैटिंग हो या दोस्तों बॉलिंग हो, दोनों में इन्होंने एक नंबर परफॉर्मेंस किया और बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में करने आते हैं और बॉलिंग भी डेथ में करने आते हैं। मैं दोस्तों ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों से। दोस्तों हम लोग बात करें जो मैंने आपको एक ऑप्शन बताया था ए पाई को, ए पाई को दोस्तों आप किस प्लेयर के साथ रोटेट कर सकते हो, तो नीचे ही आपको ऑप्शन मिलेगा आर पेट्री। आर पेट्री ने दोस्तों इस टूर्नामेंट में मैच तो कम खेला है, लेकिन इस बंदे ने जितना भी मैच खेला है ना आपको दोस्तों इंप्रेस किया है, बैटिंग हो या बॉलिंग से, तो आप इनके साथ दोस्तों रोटेट कर सकते हो। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में क्रिस्टन एक सिंगल कॉम्बिनेशन से भी गलती से भी आपको ड्रॉप नहीं करना है, because इस टूर्नामेंट के दोस्तों सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों और सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करेंगे। नीचे आएगा दोस्तों आपको आर कनिंघम का ऑप्शन मिलेगा। पीआर के पास दोस्तों देखो ज़्यादा स्पिन बॉलर तो है नहीं और आर कनिंघम का दोस्तों परफॉर्मेंस भी लाजवाब रहा है। आपको दोस्तों बीस से ऊपर विकेट ले चुके हैं मात्र अट्ठाईस मैच में, तो आप दोस्तों इन्हें टीम में ट्राई कर सकते हो और स्मॉल लीग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because selection percentage भी काफ़ी आई है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस सिंह का ऑप्शन मिलेगा। एस सिंह को दोस्तों आप ट्राई करना चाहते हो रख सकते हो, लेकिन रोटेट भी कर सकते हो। एस सिंह और दोस्तों बैटिंग सेक्शन से मैंने आपको एक जो पिक बताया था जे हुरुक, ये दोनों प्लेयर दोस्तों आज के मैच में आपके लिए रोटेटिंग ऑप्शन रहेंगे। दोनों को दोस्तों एक साथ कभी भी ट्राई नहीं कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा दोस्तों दोनों को रोटेट करने का। फिर नीचे आएगा एल सिम, इनको आपको रोटेट नहीं करना है। एल सिम बहुत ही बढ़िया दोस्तों बॉलर है, सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग भी करता है और विकेट टू विकेट दोस्तों बॉल करता है और विकेट भी लेता है। तो एल सिम्स को मैं दोस्तों ड्रॉप करने के लिए आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। नीचे आएगा दोस्तों एम मिल, बहुत हाई चांस है कि दोस्तों ये बंदा आपको इस मैच में खेलते हुए दिख जाएगा। और एक चीज़ कंफ्यूज नहीं होइएगा दोस्तों, इनका नाम आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख रहा है ना, लेकिन जानते हो बॉलिंग से ज़्यादा दोस्तों आपको बैटिंग से बेहतर परफॉर्मेंस करेंगे। अभी तक इस टूर्नामेंट में दोस्तों 160 प्लस स्कोर कर चुके हैं, तो ध्यान रखना दोस्तों एम will खेलता है तो आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे इस मैच में। करिए दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों जैसा मैंने बताया देखो के नेक्टर से बेहतर दोस्तों कैप्टन का ऑप्शन नहीं है। हाँ वाइस कैप्टन दोस्तों एल ब्रूस बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, जनता भी दोस्तों ट्राई कर रही है और आप भी कर सकते हो। लेकिन यदि आप दोस्तों ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो वहाँ पे आप रिस्क भी तो ले सकते हो ना। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप ई पटेल पे रिस्क लो ना यार, कमाल का ऑलराउंडर है, जनता नहीं ट्राई करी है। देखो कितना कम दोस्तों इनका सिलेक्शन परसेंटेज है कैप्टन बीसी में, आप इन्हें कर सकते हो। इस बंदे ने परफॉर्मेंस बहुत अच्छा किया है, ग्रैंड लीग में कीजिएगा और आप मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों आप किसी प्लेयर को आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप क्रिस्टन पे ले सकते हो, क्योंकि ये बंदा दोस्तों इस टूर्नामेंट का सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है। एवरेज भी दोस्तों इनका बहुत अच्छा रहता है, एक मैच में करीब करीब आपको दो विकेट ले लेते हैं। राइट now दोस्तों अभी के लिए ये टीम मेरा फाइनल टीम है, आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो आपको फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं फिर से आपको अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.